बालक चंद्रगुप्त। पाटलिपुत्र नगर के प्रांत में पिपली कानन के मौर्य सेनापति के वैभवहीन घर के सामने कुछ बालक खेल रहे थे। एक बालक बड़े से पत्थर पर राजा बना बैठा है। साथ में और तीन चार छोटे पत्थरों पर मंत्री और सेनापति बने बालक बैठे हैं। एक बालक द्वारपाल बनकर खड़ा है। मंत्री जी जी महाराज। मंत्री जी, राज्य में ढिंढोरा पिटवा दीजिए कि मुसीबत में पड़े हुए प्रजाजन मेरे पास आए। मेरी प्रजा के लिए मेरे राज्य का द्वार हमेशा खुला है। जी महाराज। मंत्री जी, प्रजा का दुख मेरा दुख है और प्रजा का सुख मेरा सुख है। भंडार और खजाने प्रजा के लिए खोल दीजिए। जी महाराज। जैसे आपकी आज्ञा महाराज। झुककर, महाराज की जय हो। आपके दर्शन के लिए एक ब्राह्मण आए हैं। आदर सहित हमारे समक्ष उपस्थित किया जाए। द्वारपाल के साथ चाणक्य का प्रवेश। ब्राह्मण देवता, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। आशीर्वाद देते हुए।
आयुष्मान हो।
ब्राह्मण देवता, बताइए कैसे आना हुआ?
महाराज, मैं अत्यंत दरिद्र ब्राह्मण हूँ। आपसे कुछ याचना करना चाहता हूँ।
जी हाँ ब्राह्मण देवता, आदेश कीजिए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? आप संकोच मत कीजिए, आपकी इच्छा अवश्य पूरी की जाएगी।
राजन, मुझे दूध पीने के लिए गऊ चाहिए।
उदारता का अभिनय करते हुए सामने खेत में चरती हुई गाय दिखाकर। ब्राह्मण देवता, इन गायों में जो गाय चाहो आप ले जा सकते हैं। हंसकर,
<laughs> राजन, ये जिसकी गायें हैं, वह मारने लगे तो?
गर्व से छाती फुलाकर। किसका साहस है जो मेरे शासन को ना माने? जब मैं राजा हूं तब मेरी आज्ञा अवश्य मानी जाएगी। आप निर्भय होकर गाय ले जाइए। चंद्रगुप्त की मां मुरा का प्रवेश। क्षमा कीजिए ब्राह्मण देवता, यह बहुत ही धृष्ट लड़का है। इसके किसी अपराध पर ध्यान नहीं दीजिएगा।
अरे नहीं नहीं, यह बड़ा होनहार बालक है। तुम इसकी मानसिक उन्नति के लिए इसे किसी प्रकार राजकुल में भेजो।
रोते हुए, हम लोगों पर राजकोप है। मेरे पति राजा की आज्ञा से बंदी बनाए गए हैं।
बालक का कुछ अनिष्ट न होगा, तुम इसे अवश्य राजकुल में ले जाओ।
मैं कोशिश करूँगी महाराज। नंद निष्ठुर है और उसकी सभा चापलूस मूर्खों से भरी रहती है।
आप चिंता मत कीजिए, आपका बालक बहुत होनहार है। यह अपनी बुद्धि से अवश्य कोई चमत्कार करके स्थान बना लेगा।
दूसरा दृश्य, मगध नंद के दरबार में सभासद बैठे हैं। सिंहासन पर राजा नंद बैठे हैं। लोहे के पिंजरे में शेर की मूर्ति है।
सभासदों, इस लोहे के पिंजरे को बिना तोड़े शेर को बाहर निकालकर अपनी शक्ति का परिचय दीजिए। जो व्यक्ति ऐसा करेगा उसे एक हज़ार सोने की मोहरें पुरस्कार में दी जाएँगी।
सब लोग एक दूसरे का मुँह ताकते हैं। सिंह को ध्यान से देखते हुए, महाराज, मैं पिंजरे को तोड़े बिना शेर को निकाल सकता हूँ। आश्चर्य से।
तुम, यह कौन है? महाराज, यह राजबंदी मौर्य सेनापति का लड़का है।
क्रुद्ध होकर।
यदि इसे ना निकाल सकोगे तो तुम्हें भी इस पिंजरे में बंद कर दिया जाएगा।
अपने मन में, हे भगवान, यह भी कहाँ से विपत्ति आई? निर्भीकता से, जी महाराज, मुझे स्वीकार है। यदि निकाल दूँ तो मेरी इच्छा पूरी की जाए।
ठीक है।
महाराज, मुझे गरम शलाकाएँ चाहिए। गरम शलाकाओं से शेर को पिघलाकर पिंजरे को खाली कर दिया। सब लोग चकित होकर देखते हैं। महाराज, यह मोम का बना हुआ शेर था।
शाबाश, तुम वास्तव में प्रशंसनीय हो। तुम बहुत बुद्धिमान हो। उसे तराशने के लिए तुम्हारी शिक्षा की व्यवस्था राज्य की ओर से तक्षशिला विश्वविद्यालय में की जाती है।
धन्यवाद महाराज। मंत्री से,
मंत्री जी, राजकोष से इसे एक हज़ार सोने की मुहरें प्रदान की जाए, जैसे महाराज की आज्ञा।
महाराज, मुझे स्वर्ण मुद्रा नहीं चाहिए, बल्कि मेरी एक इच्छा पूरी की जाए।
स्वर्ण मुद्राएँ तो तुम्हारा पुरस्कार है। अपनी इच्छा बताओ, वह भी पूरी की जाएगी।
महाराज, मेरे पिताजी को आपने बंदी बनाया है, आप उन्हें छोड़ दीजिए।
ठीक है, उन्हें छोड़ दिया जाएगा।
बालक चंद्रगुप्त में बचपन से नेतृत्व शक्ति विद्यमान थी। यही बालक चाणक्य की सहायता से चक्रवर्ती सम्राट हुआ, जो ईसा के 321 वर्ष पूर्व मगध में पाटलिपुत्र के राज सिंहासन पर बैठा और अपने बाहुबल से सिकंदर के यूनानी साम्राज्य के आतंक से भारत को स्वतंत्र किया।